आज हम एक ऐसी रेसिपी बना के तैयार करेंगे जो शायद ही आप सभी ने कभी बनाई हो या फिर खाई हो, जिसे खाने में बहुत ही टेस्टी है और बच्चों के टिफ़िन के लिए तो ये बहुत ही अच्छी है। इन्हें बच्चे खोलेंगे और खा लेंगे, उनको ये बहुत ही टेस्टी लगेगी, तो इसे ज़रूर से ट्राई करें। ये मैंने गाजर ली है, इसको भी बारीक कर लिया है। ये मैंने थोड़ी सी बीट रूट ली है, पत्ता गोभी ली है, शिमला मिर्ची ग्रीन वाली और साथ में प्याज के लंबे लंबे लच्छे। आप इसमें अपनी मनपसंद सब्जियां डाल सकते हो। ये मैंने एक चम्मच भर के अदरक को बारीक करके डाल दिया। थोड़ी सी मैंने काली मिर्ची पाउडर डाला और हाफ टी स्पून नमक ऐड किया और हाफ टी स्पून भी इसमें धनिया पाउडर डाल दिया। हाफ टी स्पून ही चाट मसाला और स्वाद अनुसार लाल मिर्ची पाउडर। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्ची भी बारीक काट के डाल सकते हो, ज़्यादा तीखा खाना चाहते हो। अभी इसे बाइंडिंग के लिए हम ये चावल का आटा डाल रहे हैं। चावल का आटा डालने से ये क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। ये मैं पाँच चम्मच भर के डालूँगी। अगर कम लगे तो फिर बाद में और डाल सकते हैं। और फाइव चम्मच ही ये मैदा डालेंगे। आप इसकी जगह बेसन भी डाल सकते हो। इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मैंने सब्जियों में से पानी नहीं निकाला, ऐसे ही है। अब इसमें हम पानी नहीं ऐड करेंगे, ऐसे ही इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हाथों से दबा दबा कर इसे मिक्स करेंगे ताकि इसमें जितना भी सब्जियों में मॉइस्चर है वो सारा निकल जाए और हमें और पानी नहीं डालना पड़ेगा। अगर बाद में और ज़रूरत पड़ेगी पानी तो एक से दो चम्मच डाल सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ऐसे ही ये वाइंड हो जाएगा। या फिर इसे ऐसे मिक्स करके पाँच मिनट के लिए हम छोड़ देते हैं। ये पाँच मिनट मैंने छोड़ दिया था। ये देखिए इसमें से सब्जियों में पानी रिलीज हो गया है। अब ऐसे ही ये बाइंड हो जाएगा, क्योंकि अगर ये ज़्यादा नरम हो गया तो फिर इसके अच्छी सी शेप नहीं बना पाएंगे जैसी हमें चाहिए। ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया इसे। ऐसा करने से हमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब हाथों में थोड़ा सा हमने पानी लगा लिया। पानी लगाने से ये हाथों में चिपकेगा नहीं। ये देखिए ये थोड़ा सा भी सॉफ्ट हो जाता ज़्यादा तो फिर ऐसे हैं इसके हम रोल नहीं बना सकेंगे, जो देखने में बहुत ही अच्छे लगेंगे।
इस तरह हाथ में एक बार मुट्ठी में दबाकर इसे इकट्ठा कर लेंगे। उसके बाद ऐसे हाथ से गोल गोल घुमा लेंगे, जिससे इसकी सुंदर सी शेप बन के तैयार हो जाएगी। ये मैं ज़्यादा बड़े साइज़ के नहीं बना रही, क्योंकि नहीं तो फिर बीच में से कच्चे रह जाते हैं, अंदर तक नहीं सिकते। ये मैंने नींबू से भी छोटे साइज़ का बनाया है। ऐसे ही हम सभी बना के तैयार कर लेंगे। दूसरी तरफ मैंने घी पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था और मैंने सभी को बना के तैयार कर लिया। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो। ऑयल को अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें हम ये सभी ऐड कर देंगे जितने एक बार में आएंगे। गैस की फ्लेम मैंने कम कर दी है, क्योंकि हाई फ्लेम पे ये ऊपर से तो जल्दी से सिक जाएंगे, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे चारों तरफ से अच्छे से घुमाते हुए सेक लेंगे। बहुत ही अच्छा सा इसका गोल्डन कलर आने के तक इसे सेकेंगे। तो ऐसे तो हमारे बच्चे सब्जियां खाते नहीं, इस तरह से हम बना के देंगे तो उन्हें बहुत ही टेस्टी लगेंगे। ऐसे ही हमने सभी को फ्राई कर लेंगे। अगर हम ऐसे ही कुछ नया ट्राई करते हैं तो बच्चों को बहुत अच्छा लगता है। अगर हम घर में ही उनको कुछ अच्छा बना के देते हैं तो बाज़ार से नहीं खाते वो। ये देखिए हमारे सभी बॉल्स बन के तैयार हो गई हैं ये। अभी इसे हम साइड में रखते हैं। ये पहले हम चावल को भिगा देते हैं। ये मेरे नॉर्मल वाले चावल हैं, मैंने एक बड़ा कप भर के लिया है। इसे हम अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इसमें जितना भी स्टार्च होता है वो निकल जाएगा। ऐसे अच्छे से मिक्स करके इसे दो से तीन बार इसका पानी निकाल देंगे और इसमें साफ़ पानी पा के रख देंगे ढककर दस से पंद्रह मिनट तक के लिए, ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। अब इसमें हम मंचूरियन का तड़का लगा लेते हैं। ये कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया और इसमें हमने ये अदरक और लहसुन को डाल दिया। आप खान खाते हो तो डाल सकते हो, नहीं तो इसे स्किप कर सकते हो। इसे हम एक मिनट तक भूनेंगे। और हमने जो सब्जियां काट के रखी थी उसमें से हमने हाफ रख ली थी। हाफ का हमने मंचूरियन बॉल्स बना लिए थे और हाफ हमने अलग से रख ली। दो से तीन मैंने हरी मिर्ची को ऐसे लंबे स्लाइस में काट के डाल दिया। ये हमारी ग्रेवी में बहुत ही अच्छी लगती हैं, टेस्टी लगती हैं। अब जो सब्जियों को हमने ऐसे रखा था इसे भी हम ऐड कर देंगे।
ये मैं सभी सब्जियों को इकट्ठा ही डाल दूँगी। गाजर है, बीटरूट है, प्याज है, पत्ता गोभी और शिमला मिर्ची। सब्जी, सभी सब्जियों को हम एक साथ ही डाल देंगे क्योंकि इन सब्जियों को हम कच्चा भी खा सकते हैं, इन्हें बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती। तो इसे हम अच्छे से डाल के एक बार चला लेंगे। इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे भुनेंगे ताकि इसका जो क्रिस्पीपन है वो जाए ना। सब्जियों में बहुत सा पानी होता है तो वो इसी पानी से ये पक जाएँगी, थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएँगी। अब इसमें हम थोड़े से मसाले डालेंगे, जैसे स्वाद अनुसार नमक डाला हमने, थोड़ी सी काली मिर्ची पाउडर डाला और कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाला थोड़ा सा, जिससे इसमें कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। अगर आप और तीखा खाना चाहते हो तो दूसरी वाली मिर्ची भी डाल सकते हो, लाल मिर्ची। लेकिन हमारे बच्चे इतना ही तीखा खाते हैं क्योंकि इसमें हमने जो सॉसेस डालनी है उससे भी ये तीखा हो जाएगा। अब ये हम इसमें सॉस ऐड कर रहे हैं। ये मैंने रेड चिल्ली सॉस डाली है। गैस की फ्लेम को हमने कम कर दिया। ये ग्रीन चिल्ली सॉस है। आप जितना तीखा खाते हो उतनी ही डाल सकते हो। ये मैंने सभी का एक एक चम्मच भर के डाल दिया। ये मैंने एक से दो चम्मच ही टमाटो केचप ऐड कर दिया। दो चम्मच मैंने इसमें विनेगर डाल दिया और एक चम्मच नींबू का रस। इन सभी सॉस को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब हम ये सॉस डाल रहे हैं तब इसकी गैस की फ्लेम कम ही रखें, नहीं तो ये जल जाएँगी जल्दी से। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम अपनी मसाले में। इसमें और ज़्यादा मसाले नहीं ऐड करेंगे हम। अब इसमें हमने थोड़ा सा ये कॉर्नफ्लोर को घोल के रखा था, एक से दो चम्मच, इसे भी ऐड कर दिया। इससे हमारी ये ग्रेवी थिक हो जाएगी और इसे डालकर अच्छे से चलाएंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। ये मैंने हाफ कप पानी डाला है। ग्रेवी आप जितना थिक रखना चाहते हो उतनी रख सकते हो, लेकिन हम इसमें चावल डाल रहे हैं तो ये ज़्यादा हम पतला नहीं रखेंगे, नहीं तो हमारे राइस जो है ड्राई नहीं बनेंगे। अभी हमें ये थोड़ी सी थिक लग रही थी तो इसमें थोड़ा सा पानी हमने और डाल दिया। इसे हम अच्छे से बॉयल आने तक चलाएंगे।
ये हमारी ग्रेवी बनके तैयार हो गई है। इसे हम ढककर दो से तीन मिनट तक और चलाएँगे ताकि ये अच्छे से पक जाए। दो से तीन मिनट तक इसे चेक करेंगे। ये हमारी मंचूरियन की ग्रेवी बनके तैयार हो गई है। अभी इसे हम साइड में रख देंगे, क्योंकि हम इसमें अगर अभी बाउल डाल के रख देंगे तो ये बीच में सॉफ्ट हो जाएगी ज़्यादा। तो इसके लिए हम सब इससे पहले ये चावल को बॉईल कर लेते हैं। हमारे चावल को भी पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। पानी को हमने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। सभी चावल को हमने ऐड कर दिया और इसमें एक चम्मच भर के हमने नमक डाल दिया और एक चम्मच भर के ही हमने नींबू का रस डाल दिया, जिसे डालने से चावल आपस में चिपकते नहीं हैं। और इसे हम अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाएंगे, नाइन्टी परसेंट तक, जब तक ये कुक नहीं हो जाते। अभी थोड़े से हार्ड हैं। ये दस मिनट में ही बनके तैयार हो जाते हैं। ऐसा हम पहले से भी बना के रख सकते हैं, या फिर हमारे पास अगर चावल बच जाएं तो इस तरह हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए हमारे चावल अच्छे से फूल गए हैं और ये सॉफ्ट हो गए। अब इस हमने छन्नी में डाल दिया था और इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डाल के उसे रख दिया हमने, ताकि उसमें सारा पानी निकल जाए। अभी हम ग्रेवी को दोबारा हमने रख लिया गैस के ऊपर। जब हमारी ग्रेवी गर्म होगी तो इसमें हमने ये मंचूरियन बॉल्स डाल दी सभी। इसे हम सॉफ्ट हाथों से ही चलाएंगे ताकि ये टूट ना जाए। इसे एक मिनट तक ऐसे ही ढककर पकाएंगे। एक मिनट के बाद इसमें हमने ये हरा धनिया डाल दिया। अब इसमें जो हमने चावल को बॉईल करके रखा था इसे ऐड कर देंगे। इसे हम अलग से साइड में भी रख सकते हैं इसके साथ खाने के लिए, लेकिन हम बच्चों के टिफ़िन के लिए बना रहे हैं तो ऐसे हम मिक्स करके ही बनाएंगे। इन्हें हम ऐसे ही सॉफ्ट हाथों से सभी चावल और मंचूरियन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारे चावल भी ना टूटें और हमारी मंचूरियन बॉल्स भी ऐसे ही रहें। ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया सभी चावल को और इसे ढककर दो से तीन मिनट तक हमने रख दिया। हमारे मंचूरियन राइस बन के तैयार हो गए हैं। तो आप भी इस तरह से बनाएं और एंजॉय करें। मिलेंगे ऐसे ही फिर किसी नई टेस्टी और हेल्दी सी रेसिपी में। बच्चों के टिफ़िन में डालें या फिर घर में डालें, ये सबको बहुत ही टेस्टी लगे थे। Thank you.